हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। सो, आज हम करने वाले हैं candle wax reading और candle wax reading में हम देखने वाले हैं कि आपके जो पार्टनर हैं वो आपके लिए यानी कि उनकी जो करंट फीलिंग्स है ये हम चेक करने वाले हैं। ठीक है, करंट फीलिंग्स क्या हैं आपके पार्टनर की हम देखेंगे और आपके पार्टनर आपसे क्या कुछ कहना चाहते हैं ये भी हम देखने वाले हैं आज के अपनी इस रीडिंग में। ठीक है, सो ध्यान रखिएगा कि ये रीडिंग एक जनरल रीडिंग होगी, कलेक्टिव रीडिंग होगी और यहाँ पे मैं करने वाली हूँ रीडिंग। तो ये जो है हम candle wax reading करेंगे और candle wax reading के थ्रू जो है ना हमें बहुत सारी चीज़ों की बातों का क्लियर आंसर मिलता है। ठीक है, तो फोकस करके बैठिएगा आप लोग और फुल रीडिंग देखिएगा। फुल रीडिंग देखेंगे ना तब <coughs> तब आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। सॉरी, कभी कभी खांसी आ रही है, आपको पता है कि मेरी हेल्थ इश्यूज़ हैं, तो जो लोग जुड़े हैं पहले से वो लोग तो जानते हैं, बट जो लोग नहीं जुड़े हैं अभी जुड़ रहे हैं, सो मेरे हेल्थ इश्यूज़ हैं, तो बीच बीच में हो सकता है कि मुझे खांसी आ जाए, तो मैं रीडिंग को रोक नहीं सकती हूँ, वीडियो को स्टॉप नहीं करूँगी क्योंकि उससे एनर्जी इधर उधर उधर हो जाएंगी। ठीक है, तो थोड़ा सा आप लोग मैनेज कर लेना, बट मैं कोशिश करूँगी कि खांसी ना आए, है ना। ओके, जो लोग आ, मेरे रूही की रसोई चैनल से जुड़े हैं, उस चैनल से जुड़े हैं, सो आपका thank you so much. और आप लोग जो है किसी भी पांच वीडियो के नीचे कमेंट करेंगे, आप लोग वीडियो को देखेंगे, सिर्फ सब्सक्राइब करने से नहीं होगा, वीडियो को देख करके सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, और सब्सक्राइब करके और पांच वीडियो के नीचे, किसी पांच वीडियो के नीचे आप लोग कमेंट कीजिए, आपका नाम यहाँ पे आएगा। ठीक है, तो उन्हीं लोगों का मैं नाम लूँगी। और जो लोग सब्सक्राइब कर रहे हैं उनके एनर्जी से उनके जो कार्ड्स हैं पहले सिर्फ चार्ज किए जाएंगे, उनका नाम यहाँ पे नहीं लिया जाएगा, सिर्फ चार्ज चार्ज किया जाएगा बस। ठीक है, <coughs> सॉरी। ओके, चलिए बातें ज़्यादा नहीं करते हैं, करते हैं हम रीडिंग को स्टार्ट। ठीक है, तो आंखें बंद कीजिए, गहरी लंबी सांस लीजिए और गहरी लंबी सांस लेकर के और तब जो है आप ये रीडिंग देखने बैठिए। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Okay, start. आपके पार्टनर काफ़ी इमोशनल है, काफ़ी इमोशनल। हालांकि इनके इमोशंस के बारे में कोई जानता नहीं होगा कि ये पर्सन इतनी ज़्यादा इमोशनल है। ठीक है, बाहर से सख्त दिखते हैं लेकिन अंदर से बहुत ही नर्म है, बहुत ही ज़्यादा नर्म। <coughs> ये पर्सन के अंदर मुझे दिखाई दे रहा है कि इस पर्सन ने हज़ार बातें अपने अंदर छुपा के रखी है, है ना। ये पर्सन की फीलिंग्स मैं देख पा रहा हूँ कि ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा छुपाने वाली एनर्जी में है, यानी कि ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा बातों को छुपाते हैं, हाइड करने की एनर्जी ज़्यादा दिखाई दे रही है। इनका एक जो होता है ना कि आपके पार्टनर कभी भी आपको जो है ये नहीं बताया पाए होंगे कि ये पर्सन आपके लिए क्या कर रहे हैं या क्या फील कर रहे हैं या क्या जो है आपके लिए कर रहे हैं, ठीक है। आपको कभी महसूस नहीं हुआ होगा, लेकिन आपके पार्टनर आपको काफ़ी ज़्यादा मिस करते हैं, ठीक है। <coughs> ये एनर्जी मुझे नज़र आ रही है, ठीक है। आपके और आपके पार्टनर के बीच में ना काफ़ी ज़्यादा कुछ एनर्जी ऐसी है कि होता है ना कि हम चेंजेस लाने लगते हैं अपनी लाइफ में, हम चीज़ें बदलने लगते हैं ताकि कुछ पॉजिटिव हो, कुछ पॉजिटिव चेंजेस हो। आपके पार्टनर कई कुछ चीज़ें बदल चुके हैं अपनी लाइफ में, ये पॉजिटिव चेंज लाने के लिए, ये पॉजिटिविटी अट्रैक्ट करने के लिए। आपके पार्टनर के अंदर मुझे काफ़ी कुछ चीज़ें ऐसी दिखाई दे रही हैं, जैसे देख रहे हो उनकी एनर्जी कितनी ज़्यादा हाई जा रही है। तो यहाँ पे वही है कि आपके पार्टनर की एनर्जी काफ़ी हाई जा रही है और आपके पार्टनर काफ़ी कुछ चीज़ों को देखते हुए, फील करते हुए, देख रहे हो ना इनकी एनर्जी एकदम से। आपके पार्टनर को ना बात बात पे गुस्सा भी काफ़ी आता है। आपको कभी कभी बहुत ज़्यादा जो है ये पर्सन बुरा बोल देते होंगे या बुरी तरीके से आपको ट्रीट करते होंगे, कई बार इनका हो जाता है क्योंकि आदत है ना इनकी, है ना। <clears throat> तो जो इंसान की आदत होती है ना वो आदत छूटती नहीं है। बात वही है कि आपके पार्टनर जो है ना कई कब कई कई बार तो ऐसा होता है कि ये पर्सन कुछ चीज़ों को जो है ना हाइड करने के चक्कर में है ना आपको बहुत बहुत ही सुना देते हैं, बहुत सारी कुछ चीज़ें सुना देते हैं आपको, है ना, जो कि गलत होती है। बट क्या कर सकते हैं, है ना, आप बर्दाश्त कर जाते हो क्योंकि आपके पार्टनर आपके लिए इम्पोर्टेंट है और आपको लगता है कि नहीं ये जो है ना इनके लिए ही जो है सो है, इनके साथ ही जो मेरा रिश्ता है, है ना, उसके साथ मेरा रिलेशन कंटिन्यू हो पाएगा या कर पाएगा या कर पाएंगी, है ना। तो यहाँ पे थोड़ा सा ये दिख रहा है मुझे, यहाँ की एनर्जी क्लियरली दिखाई दे रही है कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में मुझे बहुत ज़्यादा ज़्यादा है ना, बहुत ज़्यादा एक ऐसी एनर्जी दिखाई देती है जहाँ पे आपके पार्टनर आप अपना गुस्सा दिखा करके आपका मुंह बंद करवा देते हैं, ठीक है। आप, आप, आप जो है ना इनका गुस्सा देख करके कुछ बोलते नहीं हो, ऐसी एनर्जी जो है ना आपके पार्टनर की दिखाई दे रही है मुझे। ओके, मुझे यहाँ पे ये भी दिख रहा है कि आपके पार्टनर जो है ना काफ़ी एक ऐसी एनर्जी को भी देख रहे हैं जहाँ पे आपके पार्टनर को कई कई बार रात में उठकर मन करता है कि आपसे बात करे, है ना। अभी फ़िलहाल जो है ये पर्सन का मन अभी भी कर रहा है कि ये पर्सन आपसे बात करे। ये पर्सन को फ़ील हो रहा है कि आप इनको बहुत दिल से महसूस कर रहे हो, बहुत दिल से याद कर रहे हो आप इनको, और आपकी यादें है ना आपके पार्टनर तक एकदम से पहुंच रही हैं। आप जो भी वाइब दे रहे हो अपने पार्टनर को ना, वो वाइब आपके पार्टनर तक पहुंच रही है। आपके पार्टनर अपनी चीज़ों को, अपने रिलेशनशिप को थोड़ा सा बैलेंस नहीं कर पा रहे हैं तो क्या हुआ, बट ये पर्सन जो है ना बैलेंस करना चाह रहे हैं। ठीक, मुझे यहाँ पे क्लियर दिख रहा है कि आपके पार्टनर एक होता है ना जैसे कि बदलना तो बहुत कुछ चाहते हैं बट इनके हाथ में अकेले का कुछ नहीं है, ठीक है। ये पर्सन की एनर्जी क्लियर दिखाई दे रही है कि ये पर्सन का अकेले का कुछ नहीं है, वरना ये पर्सन कब का बदल चुके होते, कब का जो है ये पर्सन बोल चुके होते कि यार तुम्हारा और मेरा रिलेशन परफेक्ट है, ठीक है। तो परफेक्ट करने के लिए आपके पार्टनर थोड़ा सा अपनी तरफ से एफर्ट डालते हुए दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है और मुझे यहाँ पे ये भी दिख रहा है कि मैं यहाँ पे ये देख पा रही हूँ कि आपके पार्टनर को जो है ना बेचैनी हो रही है अभी फ़िलहाल। आपके पार्टनर को ना <coughs> बेचैनी हो रही है, एकदम से बेचैन होते हुए आपके पार्टनर मुझे दिखाई दे रहे हैं। आपके पार्टनर को ऐसा मैं देख पा रही हूँ कि एकदम इनके जो वर्ड्स हैं, जो इनकी चीज़ें हैं, इनके सामने आती हुई दिखाई दे रही हैं, या कहें तो इनके सामने अचानक से कुछ चीज़ें होती हैं ना कि सामने विजुअलाइज होने लगती हैं आपसे रिलेटेड, जैसे कि आपके होठ है ना, आपके होठ अचानक से इनको याद आने लगते हैं, वो फर्स्ट किस आपको आपकी याद आ रही है आपके पार्टनर को, है ना। जब भी आप दोनों मिले या फिर लॉन्ग डिस्टेंस में भी हो, लेकिन जो किसिंग सीन था ना वो आपके पार्टनर को काफ़ी ज़्यादा याद आ रहा है। आपके और आपके पार्टनर के बीच की थोड़ी सी एनर्जी मुझे ये भी दिखाई दे रही है, जैसे कहते हैं ना कि आ, कितना भी भाग लो, कितना भी भाग लो, लेकिन अपने आप से कब तक कोई भागेगा। तो कोई अपने आप से नहीं भाग सकता है, दूसरे से तो भाग सकता है, अपने आप से नहीं भाग सकता। तो आपके पार्टनर भी अपने आप से नहीं भाग पा रहे हैं। ये पर्सन के दिल में बहुत सारी कुछ चीज़ें जो है ना यहाँ पे हैं। आपके पार्टनर बहुत सारी कुछ चीज़ें देख चुके हैं, आपके पार्टनर बहुत सारी कुछ चीज़ें रियलाइज़ कर चुके हैं, और ये पर्सन की एनर्जी मुझे क्लियर दिख रही है कि यस, आपके पार्टनर आपके लिए एक बहुत ही प्यारा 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 है ना मैनिफेस्टेशन करते हुए दिखाई दे रहे हैं। मैनिफेस्टेशन की एनर्जी मुझे क्लियर दिख रही है, मैनिफेस्ट करते हुए आपके पार्टनर मुझे क्लियर दिख रहे हैं आपको। और इतनी ज़्यादा अच्छी एनर्जी है ना आपके और आपके पार्टनर के बीच की, कि मतलब एक जो होता है ना कि रिलेशनशिप, रिलेशनशिप एक बहुत ही प्यार से और बहुत ही एक समझदारी से बनता है रिलेशनशिप। तो वो प्यार, वो समझदारी जो है ना यहाँ पे आती हुई मुझे दिखाई दे रही है, ठीक है। यहाँ की एनर्जी के अनुसार से मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में एक जो होता है ना कि प्यार और रिश्ता, इनमें से किसको चूज़ करना है, मतलब कि इनके घर वालों में से। तो यहाँ पे दिख रहा है कि इनको जो है ना अपने रिश्ते के साथ साथ आपका प्यार भी चाहिए इनको। मुझे यहाँ पे बहुत ही क्लियर दिख रहा है कि ऐसी पर्सन को जो है ना प्यार भी चाहिए आपसे, और प्यार ये पर्सन चाहते हैं, प्यार ये पर्सन मांगते हैं आपसे, बट मुझे लगता है कि शायद आप जो है नहीं दे पाते हो उतना टाइम, या जिस तरीके का ये चाहते हैं उस तरीके से आप नहीं दे पाते हो। तो थोड़ा सा मुझे <coughs> थोड़ा सा मुझे इनकी एक्सपेक्टेशंस के अनुसार से आप वो प्यार देते हुए नज़र नहीं आ रहे हो। ऐसा दिख रहा है कि यस आपके पार्टनर जो है आपको थोड़ा सा होता है ना कि आ, मुझे लगता है ना कि इनको सेक्सुअल बातें ज़्यादा पसंद है आपके साथ करना, या एक होता है ना कि जो है वीडियो कॉलिंग में है ना जो भी बातें होती हैं वो करना ज़्यादा पसंद है, बट आपको पसंद नहीं है। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो कि आपको कुछ पसंद है, कुछ चीज़ें नहीं पसंद है, और इसी की वजह से लड़ाई झगड़े भी होते हैं आप दोनों के बीच में। हालांकि अभी ये पर्सन जो है ना फील तो कर रहे हैं कि आपके साथ एक बहुत ही प्यारी सी फैमिली हो, बहुत ही प्यारे हमारे बच्चे हो, है ना, ये पर्सन ये फील कर रहे हैं। बट यहाँ पे फील करने से क्या होता है, फील करके क्या करेंगे ये पर्सन। ये पर्सन का दिख रहा है कि ये सारे सपने तो देख रहा हूँ, बट ये सपने क्या इसी के साथ मेरे कंप्लीट होने हैं या, या आ, किसी और के साथ, क्योंकि ये पर्सन जो है ना काफ़ी कुछ चीज़ें समझ चुके हैं, काफ़ी कुछ चीज़ें देख चुके हैं अपनी लाइफ में, और इनको ऐसा लगता है कि इनकी फैमिली रेडी ही नहीं होगी आपके लिए, क्योंकि इनकी फैमिली बड़ी क्रूर है। <clears throat> ठीक है, फैमिली प्रेशर दे रही है, काफ़ी ज़्यादा फैमिली प्रेशर दे रही है, और फैमिली के प्रेशर देने की वजह से आपका और आपके पार्टनर के बीच का जो रिश्ता है ना ये टूटता हुआ मुझे दिखाई दे रहा है। ठीक है, फैमिली प्रेशर काफ़ी ज़्यादा है और फैमिली जो है इनके ऊपर एक जो होता है ना कि तुम नहीं करोगे तो क्या करोगे ये बताओ, है ना, वो वाला सिस्टम यहाँ पे आ चुका है। यानी कि इनके ऊपर पूरी तरीके से ज़ोर ज़बरदस्ती चल रहा है और ज़ोर ज़बरदस्ती होने की वजह से, है ना, ये पर्सन काफ़ी परेशान हो चुके हैं, ठीक है। आ, मुझे जहाँ तक दिख रहा है कुछ लोगों के पार्टनर की शादी तक हो रही है ज़ोर ज़बरदस्ती के कारण से, क्योंकि <clears throat> कुछ लोगों के पार्टनर की शादी यहाँ पे एकदम से क्लियर दिख रहा है कि एकदम शादी होगी ही होगी, है ना, ऐसा यहाँ पे हो चुका है कि अब नहीं, अब शादी फैमिली करा रही है तो जहाँ कर रही है वहीं पे हम शादी करेंगे, ऐसा भी यहाँ पे सीन आके बना हुआ है। मुझे यहाँ पे ये फील हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे क्लियरली दिख रहा है कि यस, आपके और आपके पार्टनर के बीच का जो रिश्ता है ना, ये कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ चीज़ों के साथ मैनेज करना पड़ रहा है। कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स हैं जिसके साथ आपको मैनेज करना पड़ रहा है, इस पर्सन को मैनेज करना पड़ रहा है, तो बहुत सारी चीज़ें हैं, है ना। देखिए इस रिलेशनशिप में एक अनोखा रिश्ता भी बन सकता है, एक बहुत ही प्योर रिलेशन भी बन सकता है, आपके पार्टनर का मानना है, ठीक है। आपके पार्टनर को लगता है, आपके पार्टनर को ये भी लगता है कि ठीक है चलो शादी नहीं हो पाएगी, ठीक है, मानते हैं कि चलो शादी नहीं हो पाएगी, है ना, <coughs> लेकिन क्या हम शादी के बाद भी रिश्ता रख सकते हैं? जैसे कि होता है ना कि एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर रख सकते हैं क्या? आ, जैसे आ, शादी हो गई, ठीक है, हमारी फैमिली के साथ आ, मतलब उतनी फैमिली का प्रेशर था इसलिए शादी हो गई, चलो ठीक है, बट एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर रखने का इस पर्सन का मन है। अगर शादी हो जाएगी ना तो ये पर्सन आपके पास आएंगे, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे दिख रहा है कि इस पर्सन की थिंकिंग के अनुसार से ऐसा दिख रहा है कि कुछ गलत नहीं है, ठीक है, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर कुछ गलत नहीं है, क्यों गलत है, है ना, ये पर्सन की थिंकिंग है, ये मेरी थिंकिंग नहीं है। तो यहाँ पे यही दिख रहा है कि आपके जो पार्टनर है ना काफ़ी कुछ सोच रहे हैं, काफ़ी कुछ चीज़ें सोच करके, और ये जो पर्सन है इनको ये भी लग रहा है कि हमें कोई अलग नहीं कर सकता, हमें दिल से कोई अलग नहीं कर सकता, है ना। जिस्म अलग होने से क्या होता है, दिल से कोई अलग करके दिखाए, है ना, तो वही जो है ना आपके पार्टनर को फील हो रहा है कि नहीं, हमें दिल से कोई अलग नहीं कर सकता, हमारा दिल आ, हमारे कंट्रोल में नहीं है या हमारे साथ नहीं है, इसलिए जो है हमें हमें ऐसा होता है। बट आपके पार्टनर को लगता है कि नहीं, आपके पार्टनर का साथ जो है ना बहुत ज़रूरी है। आपके पार्टनर को लगता है कि आप और ये वो दोनों बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं, दोनों के दोनों बहुत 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 ज़्यादा ज़रूरी है। और मुझे जहाँ तक दिख रहा है कि आपके पार्टनर आपके लिए एक जो प्यार और इमोशंस होते हैं ना, वो एकदम से दिखाते हुए दिखाई दे रहे हैं। अभी फ़िलहाल ये पर्सन जो है कहना चाहते हैं आपसे, जो कि इनके दिल की बात है, वो आपको मिस कर रहे हैं, ठीक है। मिसिंग वाली एनर्जी है, ये पर्सन कहना चाहते हैं कि yes I really miss you and I love you, ठीक है।
ये पर्सन की फीलिंग्स मुझे क्लियर दिखाई दे रही हैं आपके लिए। आ, दिल से है, इनके दिल से निकली हुई आवाज़ है, शायद आप तक पहुंच जाए, शायद आप सुन लो, शायद आप जो है रियलाइज़ कर जाओ कि यस ये जो पर्सन है ना आपके थे और आपके ही रहना चाहते हैं, ठीक है। ओवरऑल रीडिंग में मुझे यही दिख रहा है आपके कार्ड्स में, ठीक है। सो कार्ड्स की एनर्जी कह रहा हूँ, आपकी एनर्जी के अनुसार से मुझे यही दिख रहा है। सो ओवरऑल रीडिंग में मुझे यही दिख रहा है। I hope reading आपके साथ रेजोनेट की होगी। रेजोनेट की है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, वीडियो को लाइक ज़रूर करना। मिलते हैं फिर किसी नई रीडिंग में, तब तक के लिए बाय बाय।